हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 18 इंच बाई 9 इंच के कास्टिंग के Column में एक ही सरिये की Double ring बनाने का एकदम नया तरीका और एकदम परफेक्ट तरीका। दोस्तों, 99% साइड पर जो काम चलता है Column के सरिये की बंधाई का, उसकी जो ring banate hain वो अलग-अलग ही ring को बनाकर Column के सरिये की बंधाई करते हैं। और बहुत सारी साइड पर दोस्तों सिर्फ सिंगल ही ring बनाकर Column के सरिये की बंधाई कर लेते हैं दोस्तों। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको एक ही सरिये की Double ring बनाने का तरीका बतलाऊंगा दोस्तों। 230 एम एम बाई 450 एम एम के कास्टिंग के Column की ring दोस्तों। इसकी जो ring बनेगी वो बनेगी 7 इंच बाई 16 इंची की ring बनेगी दोस्तों, एक ही सरिये की। इसके जो सरिये की जो कटिंग करी है दोस्तों हमने, वो करी है 70 इंची के सरिये की कटिंग करी है। ये जो आपको टेप में दिखाई दे रहा है दोस्तों, 70 इंच में ring बनाएंगे दोस्तों, 7 इंच बाई 16 इंच की ring बनाएंगे दोस्तों, एक सरिये की Double ring बनाएंगे दोस्तों। एक सरिये की Double ring बनाने में सबसे पहला बैंड मुड़ जाएगा, 1.5 इंच पर बैंड मुड़ जाएगा दोस्तों। और जो दूसरा बैंड मुड़ेगा वो 16 इंच पर बैंड हो जाएगा दोस्तों। और जो तीसरा बैंड होएगा वो 7 इंच पर बैंड होएगा दोस्तों, तीसरा बैंड। और जो चौथा बैंड होगा दोस्तों वो 11 इंच पर बैंड हो जाएगा, चौथा वाला बैंड। और जो पांचवा बैंड होगा वो 7 इंच पर बैंड हो जाएगा दोस्तों। और जो छठवां वाला जो बैंड होएगा वो 6 इंच पर होगा दोस्तों, छठवां वाला बैंड। और जो सातवां वाला जो बैंड होगा दोस्तों वो होगा दोस्तों 7 इंच पर बैंड होगा, सातवां वाला बैंड दोस्तों। और जो आठवां वाला जो बैंड होगा दोस्तों वो 16 इंच पर बैंड होगा, आठवां वाला बैंड। और जो नौवां वाला जो बैंड है लास्ट वाला वो होगा दोस्तों 7 इंच पर बैंड हो जाएगा दोस्तों। तो एक सरिये की Double ring बन के कंप्लीट हो जाएगी दोस्तों। दोस्तों इसको चेक भी कर लेते हैं कि एकदम परफेक्ट ring बनी है भी कि नहीं दोस्तों, 7 इंच बाई 16 इंच की दोस्तों। तो इसको टेप से नाप लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले इसकी लंबाई में नापते हैं, लंबाई कितने इंची की बनी है। लंबाई तो दोस्तों एकदम परफेक्ट 16 इंची की बनी है। इसकी चौड़ाई नाप लेते हैं, चौड़ाई कितने इंची की बनी है, चौड़ाई में भी 7 इंची की बनी है दोस्तों। तो एकदम परफेक्ट ring बनी है दोस्तों। दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाएं ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। Thank you for watching.